तो आज के इस वीडियो में हम आपको बच्चों के लिए जेंट्स कुर्ता और पजामे की कटिंग करने का तरीका बताएंगे। तो दोस्तों मैं हूं अकील खान और आप देख रहे हैं akeel fashion designer. तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं बच्चे के लिए कपड़ा कितना लगेगा। जो नॉर्मल साइज़ की जो अर्ज आती है, जो मीडियम साइज़ का जो कपड़ा होता है डेढ़ मीटर लगता है, यानी 150 सेंटीमीटर तक कपड़ा लगता है, ठीक है। तो ये देखिए कपड़ा बिछाएंगे पहले हम। तो ये देखिए हमने ये हमने कपड़ा फोल्ड कर लिया है। तो हमने ये साढ़े सात इंच कपड़ा फोल्ड किया है, यानी साढ़े सात इंच मोड़ा है।
तो अब आर्म होल यानी मोढे का निशान लगाएंगे। तो ये देखें, अगर तीन साल तक का बच्चा है, एक साल से लेकर तीन साल तक का, तो आप करीब साढ़े पाँच इंच मोढे का निशान लगाएंगे। और पाँच छः साल का, चार साल तक का बच्चा है तो आप छः इंच मोढे का निशान लगाएं।
और दस इंच कमर का निशान लगाएंगे। और जैसे मान लीजिए कुर्ते की लंबाई बीस इंच है तो हमें इक्कीस इंच का निशान लगाना है। आप चाहें तो हिप का भी निशान लगा सकते हैं। तो करीब चौदह इंच हम हिप का निशान लगाएंगे इस तरीके से। अब इन मार्क को हम स्ट्रेट कर लेते हैं।
तो आप देख रहे हैं akeel fashion designer. तो इस चैनल पर जेंट्स टेलरिंग सिखाई जाती है। अब इसके बाद हम आपको हालर का निशान लगाना बताएंगे। तो ये देखिए हालर में चौड़ाई के लिए करीब पौने दो इंच का निशान लगाएंगे चौड़ाई में, ठीक है। और गहराई में हम दो इंच का निशान लगाएंगे इस तरीके। और जैसे कि बच्चा पाँच छः साल का है तो उसके लिए आप हालर की चौड़ाई रखेंगे दो इंच और हालर की गहराई रखेंगे सवा दो इंच।
अब इनको भी स्ट्रेट कर देंगे, सीधा कर देंगे। देखिए कॉलर चढ़ाते हैं उसके लिए हमारा मार्क हो गया इस तरीके से, जैसे कि देख सकते हैं। अब हम तीरे का निशान, इसका तीरा तैयार दस इंच है, दस का हाफ किया तो हो गया पाँच इंच और पाँच में हमने आधा इंच और जोड़ा तो हो गया साढ़े पाँच। तो ये देखिए आधा इंच सिलाई में जाता है, तो इसलिए हम आधा इंच बढ़ाकर लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर साढ़े पाँच हो गया और यहाँ पर हम लगाएंगे पाँच इंच का निशान, ठीक है। तो जितना भी तीरा है उससे आधा इंच कम करके लगाएंगे यहाँ पर। इसको भी स्ट्रेट कर देंगे इस तरीके से, ये देखिए। अब उसके बाद करीब एक इंच कंधी डाउन करेंगे, यहाँ से यहाँ तक एक इंच डाउन किए। देखिए अब चेस्ट के निशान लगा लेते हैं। चेस्ट का कितना निशान लगाना है, दो तीन साल का बच्चा है अगर तो आप साढ़े छः इंच का निशान लगाएंगे यहाँ पर इस तरीके से। और थोड़ा बड़ा बच्चा है, चार पाँच साल का बच्चा है, तो आप यहाँ से यहाँ तक सात इंच का निशान लगाएंगे। तो मैंने यहाँ तक साढ़े छः का निशान लगाया और यहाँ पर मैं छः इंच का निशान लगाऊंगा बीच में इस तरीके से। अब घेरे पर चलते हैं, घेर पर। तो ये देखिए यहाँ पर हमने साढ़े छः लगाया तो यहाँ पर हम सात इंच का लगाएंगे, ठीक है। अब सेफ हंटी ले लेंगे, चेस्ट वाले और कमर वाले से मिलाएंगे इस तरीके से,
ये निशान लगाएंगे। उसके बाद कमर वाले को नीचे लंबाई वाले घेरे वाले निशान से मिलाएंगे इस तरीके से। अब उसके बाद ये देखिए एक मार्क बनाएंगे, गोलाई बनाएंगे और उसके बाद हम इसको कट कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और अगर आपने akeel fashion designer YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ ऐसी अच्छे अच्छे वीडियो हम लाते रहते हैं आपके लिए। तो यहाँ पर हम जेंट्स टेलरिंग सिखाते हैं।
बच्चों से लेकर बड़ों तक हम हर तरीके से हमने कटिंग स्टिचिंग के वीडियो इस चैनल पर अपलोड किए हैं, तो आप जाकर देख सकते हैं।
देखिए फ्रंट पार्ट कट चुका है, सामने वाला हिस्सा कट चुका है इसका, जैसा कि देख सकते हैं आप। ये देखिए हमने यहाँ से फ्रंट निकाला है, तो ये देखिए अब हम इधर से बैक निकालेंगे, ठीक है। कपड़े में उल्टा सीधा नहीं है, किधर से भी मोड़ सकते हैं आप। तो इसको भी हमें उतना ही मोड़ लेना है, साढ़े सात इंच। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक, ये देखें एक डेढ़ इंच का निशान लगाएंगे इस तरीके से। और ये देखिए हम फ्रंट को इस तरीके से, ये हम कंधी को इसी डेढ़ वाले निशान से रखेंगे, यानी बैक वाला कपड़ा डेढ़ इंच ऊपर रखेंगे, ठीक है, इस तरीके से। हमने हालांकि जो गुलाई दी थी उसको हम इस तरीके से सीधा उठाएंगे ऊपर के लिए। अब यहाँ से हम रखेंगे पौने इंच, ठीक है, एक इंच में दो सूत कम इस तरीके, और इसको भी इस तरीके से स्ट्रेट कर लेंगे। ये देखें इसको हम इस तरीके से मिलाएंगे, ठीक। अब जितना भी तीरा है तीरे का निशान लगाएंगे, तो तीरा इसका मान लीजिए दस इंच है तो दस का हाफ पाँच, और पाँच में आधा इंच और ऐड किया तो हो गया साढ़े पाँच। तो ये देखिए यहाँ पर हमने ये साढ़े पाँच का निशान लगाया है। देखिए यहाँ भी हम करीब यहाँ से हम डेढ़ इंच का निशान लगाएंगे इस तरीके से, ठीक है। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक डेढ़ इंच हो गया और यहाँ से यहाँ तक डेढ़, इसको भी हम इस तरीके से स्ट्रेट कर लेते हैं। ये देखिए स्ट्रेट कर लिया है। ये हमने फ्रंट से आधा इंच और आगे के लिए बढ़ाकर लगाएंगे निशान, करीब आधा इंच। ये देखिए यहाँ से हमने आधा इंच का निशान लगा दिया है। अब तीरे वाले को मिलाएंगे यहाँ से इस तरीके, ये देखिए इसको हम कट कर देंगे अब यहाँ से।
तो दोस्तों kurta cutting करने के बाद हम आपको अभी pajama cutting करना भी बताएंगे, तो वीडियो को कट करके बिल्कुल भी ना देखें। तो इस वीडियो को देखकर आप बहुत ही आसानी से किसी भी बच्चे के लिए, बेबी के लिए कुर्ता और pajama cutting करना सीख पाएंगे।
हम यहाँ से जो हम चाक ओपन करते हैं, चाक खोलना है तो हमने जो हिप वाला निशान लगाया था इससे हम कट लगा देंगे इस तरीके से। ये देखिए तो यहाँ से ही हमारे चाक ओपन हो जाएंगे, चाक खुल जाएंगे। अगर आप साइड पॉकेट यानी कली वाली जेब लगाना चाहते हैं तो उसके लिए भी कट लगा सकते हैं। तो ये देखिए डेढ़ इंच का एक निशान और लगाएंगे ऊपर के लिए और एक निशान लगाएंगे चार इंच का, ठीक है। तो ये देखिए ये भी कट लगा देंगे, तो ये हमारे साइड पॉकेट के लिए हो गया, अगर आप साइड पॉकेट लगाना चाहते हैं तो। ये फ्रंट और बैक कट चुके हैं। अब हम आपको बाजू कटिंग करना बताते हैं। अभी हम लास्ट में आपको ये भी बताएंगे जो हम काज वाली पट्टी बनाते हैं, बटन टैग बनाते हैं, उसके लिए हमको कितना कट करना है वो हम बाद में बताएंगे अभी। तो ये देखिए हमने कपड़े की चौड़ाई को डबल कर लिया है इस तरीके से। ये किनारे वाले दोनों साइडें मिला दी, हम बाजू के लिए मोड़ेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम,
तो ये देखें यहाँ से यहाँ तक हमको छः इंच का निशान लगाना होगा या साढ़े छः का लगाना होगा। जो छोटा बच्चा है तो छः इंच का लगाएं, अगर बड़ा बच्चा है तो साढ़े छः इंच का लगाएं।
ये एक निशान तो ये लगाएंगे करीब डेढ़ इंच का, ठीक है। अभी आप बाद में बताएंगे डेढ़ इंच का क्यों लगाया है हमने। तो ये डेढ़ इंच का निशान हो गया। इधर मुड्डा रखेंगे, इसकी बाजू की लंबाई साढ़े ग्यारह इंच है तो हम बारह इंच का निशान लगाएंगे। आधा इंच सिलाई में जाएगा मुड्डे की तरफ और हमको एक इंच और ऊपर रख लेना है फोल्ड करने के लिए, सिंपल वाले बाजू में बिना कफ वाले। तो इन मार्क को हम स्ट्रेट कर लेते हैं, सीधा कर लेते हैं।
अब इसकी मोहरी सात इंच है तो मोहरी का हाफ सात का हाफ हो गया साढ़े तीन इंच, तो हम साढ़े तीन इंच का निशान लगा देना इस तरीके से। और ये देखिए इस तरीके से मिलाएंगे। उसके बाद एक निशान और लगाएंगे हम, यहाँ से मुड्डे के पास बराबर रखेंगे उसी निशान से, और यहाँ से हम बढ़ा देंगे करीब आधा पौन इंच बढ़ा देंगे इस तरीके से। बाहर वाले निशान से कटिंग करनी है हमें और इस तरीके से हमको कट कर लेना है, ठीक है। अब ये देखिए हमने जो निशान लगाया है यहाँ से हम इसका राउंड शेप बनाएंगे इस तरीके से, इस तरीके से। एक ये कट लगा देंगे यहाँ और एक कट ये लगा देंगे सेंटर का ये, ठीक है। अब ये देखिए ऊपर वाले दो पार्ट पकड़ेंगे ऊपर वाले, तो हम इसमें ये देखिए थोड़ा सा राउंड शेप बनाएंगे अंदर के लिए, नीचे वाले पार्ट छोड़कर, दो पार्ट छोड़कर इस तरीके से। बाजू के जो पीछे वाले जो दो बड़े पार्ट दिख रहे हैं इन पर हम कट लगा देंगे इस तरीके से, ताकि पता रहे बैक में जाएंगे, ठीक है। इससे आपको पता रहेगा। मोहरी जितनी भी है उतनी आप लिख देंगे, तो सात इंच मोहरी लिख दें यहाँ पर। बाजू को हटा देते हैं। फ्रंट पार्ट पर कट कितना लगाना है, कितना कट करना है, तो ये देखिए कुर्ते को उल्टा रखना है इस तरीके से। जिधर से निशान लगाए थे मैंने मार्किंग की थी, और यहाँ से नापेंगे करीब साढ़े सात इंच रखेंगे आप, ठीक है, साढ़े सात या आठ इंच रखें। तो ये देखिए मैं साढ़े सात इंच रख रहा हूँ यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो अब ये देखिए जो सेंटर क्रीज दिख रही है, बीच का सेंटर है इधर से, तो हम इधर के लिए निशान लगाएंगे, यानी हम अपने राइट हैंड में लगाएंगे, राइट साइड में जो हमारा दाहिना हाथ होता है, एक पैर का हटा के यानी दो सूत हटाकर कट करते हुए ले जाएंगे इस तरीके से। ये देखिए तो ये हमारे काज पट्टी के लिए कट हो गया है। तो इसका फ्रंट पॉकेट कितना रखना है, यानी सामने वाला पॉकेट कितना लगाना है, तो अब हम कुर्ते को सीधा रख लेंगे इस तरीके से। ये देखिए तो हमारा पॉकेट इस साइड में लगेगा, ठीक है। ये लेफ्ट साइड में पॉकेट लगेगा। ये देखिए जो कंधी है, इस कंधी से रखेंगे तकरीबन तकरीबन छः इंच का निशान आएगा। ये पॉकेट यहाँ से हमें पॉकेट लगाना, जहाँ से हमने मोढे का निशान, ठीक है। उसके बाद हटाकर कितना लगाना है, तकरीबन पौन इंच हटा देंगे। देखिए तो हमारी यहाँ पर पट्टी बनेगी, जो कांच वाली पट्टी होती है, तो यहीं पर हमारा पॉकेट बनेगा। तो हम चाहें तो पहले भी पॉकेट का निशान लगा सकते हैं। उसके बाद पॉकेट की चौड़ाई की बात कर लेते हैं, तो चौड़ाई इसकी रखेंगे तीन इंच। ये देखिए तो ये हमारा तीन इंच पॉकेट बनेगा यहाँ से यहाँ तक। अब इसकी गहराई की बात कर लेते हैं, पॉकेट की गहराई होगी साढ़े तीन इंच, ठीक है। तो ये देखिए तीन इंच चौड़ाई, साढ़े तीन इंच इसकी गहराई रहेगी। अब आइए pajama cutting करना बताते हैं। तो ये देखिए पजामे के लिए हमने इसकी चौड़ाई को, कपड़े की चौड़ाई को डबल कर लिया इस तरीके से। तो ये देखिए दोनों किनारे हमारी साइड में आ गए। अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये देखिए ये फोर लेयर में हो गया, ठीक है। तो चारों पल्ले बराबर काटेंगे इसके पजामे के लिए हम। लेकिन हम लास्टिक के लिए कपड़ा छोड़ेंगे तो वो करीब पौने दो इंच छोड़ेंगे, ठीक है। आप हमने पौने दो इंच का निशान लगा, उसके बाद आसन का निशान लगाएंगे साढ़े सात इंच। ये देखिए साढ़े सात इंच का निशान लगा दिया है। पजामे की लंबाई उन्नीस इंच है, तो हमने एक उन्नीस इंच का निशान ये लगा दिया। जितनी भी लेंथ है उतना निशान लगाएंगे। उसके बाद डेढ़ या दो इंच मोहरी के लिए छोड़ सकते हैं फोल्ड करने के लिए। अब इसको हम स्ट्रेट कर लेते हैं इन मार्क को।
अब ये जो मोहरी वाली साइड है तो यहाँ पर हम ऊपर वाला जो निशान है यहाँ से हम इसका हाफ देखेंगे कितना बन रहा है। कि इसका हाफ यहाँ से यहाँ तक बन रहा है नाइन इंच यानी नौ इंच। तो नौ का हाफ हो गया साढ़े चार। तो ये देखिए साढ़े चार का निशान लगा दिया है हमने, ठीक है। इसकी मोहरी दस इंच रखेंगे। तो अब क्या करना होगा, हम ये देखिए ये, ये, ये जो निशान लगाया है इससे इधर के लिए तीन इंच इधर के लिए लगाएंगे हम और तीन इंच इधर के लिए लगाएंगे। तो ये देखिए तीन यहाँ से यहाँ तक तीन इंच और यहाँ से यहाँ तक तीन इंच, ठीक है। तो ये अब कितना हो गया टोटल, टोटल हो गया छः इंच। ये देखिए छः इंच हो गया। अब छः इंच में ये देखिए आधा इंच का मार्जिन यहाँ चला जाएगा और आधा इंच का मार्जिन यहाँ चला जाएगा, तो रह जाएगा पाँच इंच, ठीक है, इस तरीके से। तो ये पाँच इंच रह जाएगा तो दस इंच मोहरी तैयार आ जाएगी। उसके बाद यहाँ से हमको एक निशान लगा लेना है तकरीबन सवा इंच का, ठीक है। एक निशान यहाँ से यहाँ तक सवा इंच का लगाएंगे इस तरीके से। इसको स्ट्रेट कर बिल्कुल कपड़े का जहाँ से एंड हो रहा है यहाँ से रखेंगे हम इस तरीके से, बाहर वाले निशान से इस तरीके से। ये देखिए, आप चाहें तो मोहरी के लिए कम भी रख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर टोटल छः इंच रखा है, तो आप चाहें साढ़े पाँच या पाँच इंच भी रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से हम गुलाई बनाएंगे। ये देखें यहाँ से रखेंगे फट्टी को, यहाँ से इस तरीके से। ये देखिए थोड़ा सा हमने ऊपर को निकाल दिया फट्टी, जैसा कि देख सकते हैं। यहाँ से बराबर रखने के बाद ये देखें इस तरीके से हमने निशान लगा दिया है। अब हम इसी निशान पर कट कर लेते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर आने के बाद थोड़ा सा बाहर की ओर तिरछा कट करते हैं कपड़े को, ये वाला जो मार्जिन वाला है थोड़ा बाहर को कट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ से उसके बाद एक निशान आप चाहें तो ये भी लगा सकते हैं इस तरीके से, ये रखेंगे और ऊपर के दो पल्ले उठाएंगे इस तरीके से और यहाँ से एक निशान ये लगा देंगे। ये देखिए तो ये दूसरे पार्ट पर भी निशान आ चुका है। अब अगर आप चाहें तो पॉकेट लगाना चाहें तो पॉकेट के लिए मैं आपको बता देता हूँ। ये ये जो निशान लगाया है नेफे का, यहाँ से यहाँ तक आप लगाएंगे एक इंच का निशान, फिर उसके बाद एक दो इंच का निशान लगाएंगे, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक एक इंच और फिर यहाँ से यहाँ तक एक इंच, उसके बाद लगाएंगे चार इंच का निशान, ठीक है। तो ये हमारा पॉकेट के लिए हो गया। यहाँ से पॉकेट रखा जाएगा और ये हमारा पॉकेट का मुँह रहेगा चार इंच। तो इस तरीके से दो पल्ले पकड़ेंगे ऊपर वाले, यहाँ पर कट लगा देंगे इस तरीके से। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो प्लीज़ कमेंट्स करके।